आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप Bank Of Maharashtra में सेविंग्स अकाउंट ओपन कीजिएगा, आपके सेविंग्स अकाउंट में आपको मिनिमम कितना बैलेंस मेंटेन करके रखना है ताकि आपके अकाउंट से बैलेंस नॉन मेंटेनेंस के कारण पे Charges डिडक्शन ना हो। आप देख सकते हैं अगर आपका बैंक ब्रांच रूरल एरिया में लोकेटेड है, आपको फाइव हंड्रेड रुपीज यानी कि पाँच सौ रुपया आपका सेविंग्स अकाउंट में मिनिमम बैलेंस के तौर पे मेंटेन करके रखना है। अगर आपका bank branch semi urban area में लोकेटेड है, एक हजार रुपया, मेट्रो या अर्बन एरिया में दो हजार रुपया आपको मिनिमम बैलेंस के तौर पे मेंटेन करके रखना है। अगर आप बैलेंस मेंटेन नहीं कर पाएंगे तो डेफिनेटली Charges डिडक्शन होगा। कितना डिडक्शन होगा आप देख सकते हैं। जैसा कि रूरल ब्रांच में आपको पाँच सौ रुपया मेंटेन करना था, अगर आप पाँच सौ रुपया मेंटेन नहीं कर पा रहे हो, मान लीजिए ढाई सौ रुपया तक आप मेंटेन कर पा रहे हो, अर्थात फिफ्टी परसेंट मेंटेन कर पा रहे हो, तो दस रुपया यहाँ पे चार्ज के तौर पे लिया जाएगा। साथ ही साथ यहाँ पे बताया गया है कि मान लीजिए ढाई सौ रुपया भी आप मेंटेन नहीं कर पा रहे हो, लेकिन एक सौ पच्चीस रुपया तक आप मेंटेन कर पा रहे हो, तो पंद्रह रुपया चार्ज के तौर पे लिया जाएगा। और अगर एक सौ पच्चीस रुपया भी मेंटेन नहीं कर पा रहे हो, एकदम जीरो मान लीजिए कि बैलेंस है, तो इसमें डेफिनेटली बीस रुपया चार्ज के तौर पे डिडक्शन किया जाएगा। सेमी अर्बन एरिया में आपको हजार रुपया बैलेंस मेंटेन करना था, अगर आप हजार रुपया बैलेंस भी मेंटेन नहीं कर पा रहे हो, मान लीजिए कि आप पाँच सौ रुपया तक बैलेंस मेंटेन कर पा रहे हो, तो पच्चीस रुपया यहाँ पे चार्ज के तौर पे लिया जाएगा। अगर पाँच सौ रुपया भी आप मेंटेन नहीं कर पा रहे हो, ढाई सौ रुपया तक एटलीस्ट आप मेंटेन कर रहे हो, तो अड़तीस रुपया चार्ज लगेगा। अगर ढाई सौ रुपया भी आप बैलेंस मेंटेन नहीं कर पा रहे हो तो पचास रुपया यहाँ पे चार्ज के तौर पे डिडक्शन किया जाएगा। मेट्रो या अर्बन एरिया में आपको दो हजार रुपया बैलेंस मेंटेन करना था, अगर दो हजार रुपया आप मेंटेन नहीं कर पाते हो, मान लीजिए आप हजार रुपया तक बैलेंस मेंटेन कर पाते हो, बाकी आप नहीं मेंटेन कर पा रहे हो, तो अड़तीस रुपया यहाँ पे चार्ज लगेगा। अगर आप हजार रुपया भी बैलेंस नहीं मेंटेन कर पाते हो, मान लीजिए पाँच सौ रुपया तक आप बैलेंस मेंटेन कर लेते हो, तो छप्पन रुपया आपको यहाँ पे चार्ज के तौर पे देना है। और अगर पाँच सौ रुपया भी आप बैलेंस नहीं मेंटेन कर पाते हो तो पचहत्तर रुपया आपको चार्ज के तौर पे देना है। गाइज आपको याद रखना है कि जितना भी Charges है सभी में अठारह परसेंट जीएसटी भी ऐड होगा और ये हर महीना Charges के तौर पे डिडक्शन किया जाएगा monthly average balance non maintenance के कारण पे। Guys I am sure that you liked this video. Please subscribe this channel for more updates.